तो ये आप देख सकते हैं, ये है मेरा एक successfull micro niche blog जो कि मैंने कुछ महीने पहले ही स्टार्ट करा था। और अगर मैं आपको इसका एक छोटा सा स्टेट दिखाऊं तो आप देख सकते हो इस साल के जनवरी में इस वेबसाइट पर डेली का हज़ार ग्यारह सौ तक का ट्रैफिक था और जैसे जैसे धीरे धीरे ये ग्रो होता रहा और आज के टाइम में अगर आप देखोगे साढ़े पाँच छः हज़ार दिन का यहाँ पर ट्रैफिक है।
सो, aaj ki is video में पर्टिकुलरली मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर आप भी एक ऐसा micro niche blog स्टार्ट करना चाहते हैं जो कि डे बाय डे आपका ग्रो हो, तो आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। और जैसा कि हमें पता है, यहाँ पर अगर आप एक मल्टी निश ब्लॉग स्टार्ट करते हो और उसके कंपैरिजन में एक micro niche blog स्टार्ट करते हो तो उस पर रिजल्ट आपको बहुत जल्दी देखने को मिलता है। Plus later in the video इस वेबसाइट की सर्च कंसोल की पूरी रिपोर्ट अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं, जिसमें ये वेबसाइट कब शुरू हुई, कब सर्च कंसोल में सबमिट करी, कैसे कैसे धीरे धीरे ट्रैफिक बढ़ना शुरू हुआ, आज के टाइम पे कितना इस पर ट्रैफिक आ रहा है, लास्ट 28 डेज में कितना था, लास्ट 3 मंथ्स में कितना था, कितना इसका एवरेज पोजीशन है, मतलब सब कुछ सारा स्टैट मैं आपको इस वीडियो में यहाँ पर दिखाने वाला हूं। तो वीडियो आप एंड तक देखिएगा। और प्लस हम बात करेंगे कि अगर आपको भी एक ऐसा micro niche blog स्टार्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हैं, कैसे अपनी स्ट्रेटेजी को बिल्ड कर सकते हैं, कैसे मेरा फॉर्मूला अपना के आप भी एक ऐसा ब्लॉग बना सकते हैं जो कि डे बाय डे ग्रो होने वाला है। तो सबसे पहले तो मैं यहां पर बात करता हूं इस वेबसाइट के स्टैट के बारे में। तो सीधा चलते हैं सर्च कंसोल पे। सर्च कंसोल में आपको पूरा वेबसाइट, अभी मैंने सिर्फ छोटा सा एक ट्रेलर दिखाया, अब पूरी पिक्चर दिखाता हूँ। सर्च कंसोल पे चलते हैं एंड वेबसाइट का पूरा यहाँ पर आपको डाटा दिखाता हूँ।
सो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हो मैं सर्च कंसोल में आ चुका हूँ एंड जैसा कि मैंने बोला ये एक successfull micro niche blog है। इस पर अच्छा खासा ये ग्रो हो रहा है और सुपर लो कंपटीशन पे मैंने फाइंड आउट करके ये ब्लॉग निकाला है एंड यहाँ पर वो अच्छे से रैंक भी हो रहा है, उससे रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है, मैं यहाँ पर वेबसाइट को तो रिवील नहीं करने वाला हूँ, ना ही उसके कीवर्ड को रिवील करने वाला हूँ, बट बाकी सारी चीज़ें जो भी दिखा सकता हूँ वो मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको एक आइडिया मिल पाए अगर आपको micro niche blog बनाना है तो वो कितना टाइम लेगा सक्सेसफुल होने में। मेन मोटिव मेरा इस वीडियो को बनाने का यही है, क्योंकि यहाँ पर जब एक नया ब्लॉगर आता है तो उसके दिमाग में ये चीज़ें रहती हैं कि मुझे कितने टाइम में रिजल्ट मिलेगा, मैं micro niche blog बनाऊंगा या नहीं बनाऊंगा, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो मैं सीधा यहाँ पर जाता हूँ फुल रिपोर्ट में। फुल रिपोर्ट में मैं आ गया हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट थ्री मंथ का ये डाटा है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो लास्ट थ्री मंथ में 2.29 मिलियन, 20 लाख से भी ज़्यादा का यहाँ पर इंप्रेशन आए हैं और लास्ट थ्री मंथ में दो लाख बयालीस हज़ार प्लस का ट्रैफिक है। और एवरेज पोजीशन आप देखोगे तो टेन है। एवरेज सीटीआर अगर आप देखोगे तो टेन परसेंट है, जो कि बहुत ही अमेजिंग है। मतलब मैं जो भी पोस्ट यहाँ पर डाल रहा हूँ वो आराम से टॉप टेन में रैंक कर रही है। मेरी ऑलमोस्ट इस ब्लॉग की सारी ब्लॉग पोस्ट टॉप टेन में रैंक कर रही है एंड एवरेज पोजीशन 8.9 है। अब ये तो लास्ट थ्री मंथ का है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। अगर आप देखोगे लास्ट थ्री मंथ में यहाँ पर थोड़ा सा हम ये देख लेते हैं पहले। ये आप देख सकते हो ये कब का स्टेट है, 25 जनवरी का। अगर आप देखोगे 25 जनवरी को मेरी वेबसाइट पर आ रहा था दिन का यहाँ पर 1300 के आसपास ट्रैफिक आ रहा था और 10-11 हज़ार के इंप्रेशन आ रहे थे। और अगर आप देखोगे हर महीने ये ग्रो होता गया है, ग्रो होता गया है। एंड आज की डेट में अगर मैं दिखाऊं तो अप्रैल में आप देख सकते हो दिन का यहाँ पर 5600 का ट्रैफिक आ रहा है और ऑलमोस्ट 50,000 के इंप्रेशन आ रहे हैं। अब ये तो है लास्ट थ्री मंथ का स्टेट। अब थोड़ा सा मैं आपको लास्ट वन मंथ का दिखाता हूं। लास्ट 28 डेज में देखोगे तो यहां पर देखना लास्ट थ्री मंथ का कितना था, ढाई लाख ट्रैफिक। अब उसमें से भी अगर आप देखोगे लास्ट लास्ट एक महीने में ही एक मिलियन से ज्यादा का इंप्रेशन है और यहां पर एक लाख अट्ठारह हजार, यानी कि लास्ट अट्ठाईस दिन में मुझे एक लाख से भी ज्यादा का ट्रैफिक आया है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो। तो अगर आप देखोगे लास्ट थ्री मंथ में से पिछले लास्ट थ्री मंथ में अगर आप देखोगे तो दो महीने में सिर्फ एक लाख आया, उसके बाद अगले ही लास्ट महीने में एक लाख अठारह। तो यहां पर आप ग्रोथ देख सकते हो कितनी तगड़ी ग्रोथ हो रही है। अब थोड़ा सा मैं बात कर लेता हूं, इसको लास्ट सिक्स मंथ करते हैं, चलो लास्ट ट्वेल्व मंथ करते हैं एंड देखते हैं जो मेरा मेन मोटिव आपको बताने का कि एक micro niche blog कितना जल्दी ग्रो होता है। यहाँ पर मैंने लास्ट ट्वेल्व मंथ यानी कि लास्ट वन ईयर सिलेक्ट कर लिया है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये वेबसाइट आप देख सकते हो एक अगस्त की बात है, यानी कि लास्ट ईयर 2022 अगस्त में मैंने ये, मतलब उसी के आसपास आई थिंक जून जुलाई में मैंने ये वेबसाइट शुरू करी थी। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस वेबसाइट को यहाँ पर जुलाई में ही, हाँ जून जुलाई में स्टार्ट करी थी। एक महीने में पाँच छः पोस्ट लिखे और वो पाँच छः पोस्ट ही रैंक हो गए थे और वो वहाँ से मुझे इंप्रेशन आने शुरू हुए। तो अगर आप देख सकते हो अगस्त में थोड़े थोड़े इंप्रेशन आने लग गए थे। आप देखो अगस्त चार को 43 इंप्रेशन आ रहे थे लेकिन क्लिक्स नहीं आ रहे थे। उसके बाद देखो अगस्त के महीने में ही, अगस्त के एंड तक अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 30 अगस्त के आसपास मेरी वेबसाइट पर दिन का 40-50 ट्रैफिक आने लग गया था। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो धीरे धीरे ग्रो होना शुरू हुआ। और अगर मैं बात करूं पहला सौ ट्रैफिक महीने का, यहाँ सॉरी यहाँ पर दिन का अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो अक्टूबर में आप बोल सकते हो कि मेरी वेबसाइट पर दिन का सौ ट्रैफिक आने लग गया था, यानी कि महीने का तीन हज़ार का ट्रैफिक आने लग गया था। तो अगर आप देखोगे, अगर आप भी एक micro niche blog स्टार्ट कर रहे हो, यहाँ पर इस वीडियो को एंड तक देखना, मेरा मेन मोटिव आपको समझाने का यही है कि blogging कोई ऐसी क्विक रिच स्कीम नहीं है, ये पेशेंस का गेम है।
जैसे बाकी सारे बिजनेसेस में टाइम लगता है, इसमें भी टाइम लगता है। तो यहाँ पर आप देखोगे अगस्त में मैंने स्टार्ट करा था और यहाँ पर जुलाई में एक्चुअली स्टार्ट करा था, अगस्त में कंटेंट डालना शुरू करा और यहाँ पर दो महीने लगे मुझे वेबसाइट का तीन हज़ार ट्रैफिक लाने में। उसके बाद से ट्रैफिक बूम होना शुरू हुआ। उसके बाद उसके दो महीने में वेबसाइट का यहाँ पर आप देखो दिन का यहाँ पर चार सौ, साढ़े चार सौ ट्रैफिक हो गया। फिर उससे अगले दिन में यहाँ पर एक हज़ार, पंद्रह सौ का ट्रैफिक पहुंचा। फिर उसके अगले महीने में यहाँ पर आप दो हज़ार का ट्रैफिक देख सकते हो, फिर यहाँ पर तीन हज़ार का देख सकते हो और आज की डेट में पाँच, साढ़े पाँच हज़ार, ऑलमोस्ट छः हज़ार के आसपास यहाँ पर दिन का ट्रैफिक है। तो ये मेरा मेन आपको बताने का मोटिव है। तो अगर आप भी कोई micro niche blog स्टार्ट कर रहे हो तो ये सोच के मत चलो आजकल जो भी ब्लॉगर्स आ रहे हैं, नए ब्लॉगर्स आ रहे हैं, उनका माइंड में यही रहता है कि भाई देखो ब्लॉग डेफिनेटली मैंने ये ब्लॉग बनाया पैसे कमाने के लिए, आप यहाँ पर बनाना चाह रहे हो तो आपको भी पैसा ही कमाना है, बट यहाँ पर आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। अगर आपको एक micro niche blog बनाना है, micro niche blog और मल्टी निश ब्लॉग में यही बेनिफिट है कि micro niche blog आपका एक महीने में के एक डेढ़ महीने के अंदर ही रिजल्ट दिखाना शुरू कर देगा। वहीं अगर एक मल्टी निश ब्लॉग स्टार्ट करोगे तो उसको रिजल्ट दिखाने में छह महीने आपको ऐसे ही लग जाएंगे। तो अगर आप देखोगे पहले महीने से ही मुझे यहाँ पर इजीली चालीस पचास दिन का ट्रैफिक आने लग गया था। और यहाँ पर लास्ट सिक्स मंथ में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अगर आप देखोगे इस ब्लॉग की मेन ग्रोथ कहाँ से शुरू हुई है, जनवरी से ही। जनवरी में यहाँ पर ट्रैफिक बूम होने लगा है, ट्रैफिक अच्छे से आने लगा है। तो ये मान के चलो अगर आप एक micro niche blog बना रहे हो तो दो तीन महीने में आपको रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे और अगले चार पांच महीने में आपकी वेबसाइट पे अच्छा ट्रैफिक आने लग जाएगा। और अगर आपने रिसर्च करके एक बढ़िया टॉपिक निकाला है तो आप डेफिनेटली यहाँ पर उस पर काम कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट ये आता है कि भाई micro niche blog बनाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा। तो देखो इसकी सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है, अगर आपको ऐसा micro niche blog बनाना है, सबसे इंपॉर्टेंट जिसमें नाइन्टी परसेंट आपको ध्यान देना है वो है रिसर्च। सिर्फ नाइन्टी परसेंट रिसर्च का काम है, उसके बाद दस परसेंट काम है बाकी जिसमें आपका कंटेंट लिखना। बैकलिंक तो मैंने इस पर आज तक एक भी बैकलिंक नहीं बनाया है। मैंने नाइन्टी परसेंट पूरी वेबसाइट का नाइन्टी परसेंट ध्यान दिया रिसर्च करने में। रिसर्च करके मैंने एक ऐसा सुपर लो कंपटीशन वाला कीवर्ड, सुपर लो कंपटीशन वाला निश निकाला, उसमें मेरे को काफ़ी सारे कीवर्ड मिले। उस रिसर्च में मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ महीना लगाया। उस डेढ़ महीने की रिसर्च का रिजल्ट आज मुझे मिल रहा है। और यहाँ पर मैं सिर्फ क्या कर रहा हूँ, आज की डेट में मैं सिर्फ यहाँ पर आर्टिकल्स डाल रहा हूँ, सिर्फ आर्टिकल डाल रहा हूं। वो आर्टिकल टॉप टेन में रैंक हो रहे हैं क्योंकि micro niche blog है, सुपर लो कंपटीशन वाला निश है यहाँ पर। गाइस देखो, अगर आपको एग्जैक्टली जानना है कि इस ब्लॉग को मैंने स्टेप बाय स्टेप, अब ये बहुत ज्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी, इस ब्लॉग को स्टेप बाय स्टेप कैसे मैंने क्रिएट करा है तो उसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं जब मैंने ये ब्लॉग स्टार्ट करा था। तो अगर आप यूट्यूब पे जाकर सर्च करोगे micro niche blog blueprint आपको टॉप पर मेरी वीडियो मिल जाएगी, जो कि आप देख सकते हो छः महीने पहले मैंने शुरू करी थी। अब इस वेबसाइट का जो स्टैट है, ये जो मैंने ये वीडियो बना रखी है छः महीने पहले की, ये इसी वेबसाइट के ऊपर बना रखी है जिसका अभी मैंने आपको स्टैट दिखाया है। छः महीने अगर आपको कंपेयर भी करना है ना कि आज की डेट में इस पे इतना ट्रैफिक आ रहा है, छः महीने पहले इस वेबसाइट का स्टैट क्या था, तो ये वाली वीडियो देख लेना। कुछ यहाँ पर 43 मिनट की वीडियो है, इसमें कंप्लीट प्रोसेस मैंने बताया हुआ है कि कैसे मैंने इस ब्लॉग को सेटअप करा, कैसे मैंने कीवर्ड फाइंड करे, कैसे मैंने यहाँ पर आर्टिकल लिखे, एक एक चीज़ मैंने इसमें बताई हुई है। तो मेक श्योर अगर आपको ऐसा ही ब्लॉग बनाना है तो इस वीडियो को जाके देख लेना। डिस्क्रिप्शन में भी इस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, अदरवाइज यूट्यूब पे जाना, सीधा सर्च करना micro niche blog blueprint, आपको मेरी ये वीडियो मिल जाएगी। इस वीडियो में बनाने को बैठूंगा तो ऑलमोस्ट एक घंटे से ऊपर की वीडियो बन जाएगी, वो मैं नहीं चाहता हूं। तो यहाँ पर इस वीडियो को जाके आप देख सकते हो और वेबसाइट का स्टैट मैंने आपको बता ही दिया, सारी चीज़ें कंप्लीटली। I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी और भी धमाकेदार वीडियोस की स्टडी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.